बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड Good Morning Zindagi. मेरी प्यारी बहनों, सहेलियों, नंदों, भाभियों और सास बहू, वो सब अम्मियाँ जो इस वक्त ये प्रोग्राम देख रही हैं, उम्मीद है कि आप ठीक ठाक होंगी और कोई ड्रामे नहीं कर रही होंगी। जनाब, जैसा कि आपको पता है कि ये वीक जो है स्पेशल हम मना रहे हैं ड्रामा क्वीन वीक। हर घर में एक ड्रामा क्वीन होती है। वैसे ये ड्रामा क्वीन का लफ्ज़ बचपन से सुनते सुनते मेरे कान पक गए, क्योंकि मैं अपने घर की ड्रामा क्वीन हूँ। I can cry on demand, चुटकी बजाओ और मैं रोना शुरू कर देती हूँ अगर मुझे कोई भी बात मनवानी होती है। होता ये है कि जब हम एक्चुअली ड्रामा नहीं कर रहे होते, जितनी भी ड्रामा क्वीन अभी घर में जितनी खवातीन बैठी होंगी सबने टर्न किया होगा उनकी तरफ जो ड्रामा क्वीन होंगी घर की। लेकिन हम ड्रामा क्वीन ये नहीं होता, लेकिन एक टाइम पे लोग क्या समझते हैं, मतलब घर वाले क्या समझते हैं, ड्रामे कर करके वो हमें सीरियस लेना ही छोड़ देते हैं कि इसकी तो आदत है, इसने रोना है, थोड़ा सा ड्रामा करेगी और फिर माहौल वैसे का वैसे हो जाएगा। इसलिए कोशिश करेंगे ये ड्रामेबाजियाँ जो हैं वो ख़त्म कर दें। कल आपने देखा नंद और भाभी का हमने आपको टॉपिक पे हमने डिस्कशन की, हमने आपको दिखाया कि क्या क्या प्रॉब्लम्स और आपस में प्रॉब्लम्स होती हैं, टेंशन्स होती हैं। आज हम बात करेंगे समधन पे। अरे बड़ा नाजुक रिश्ता है, बड़ी कॉम्प्लिकेशंस रिश्ता कराने से लेकर सारी ज़िंदगी जो कॉम्प्लिकेशन इस रिश्ते में रहती हैं। जो बेटी की माँ है वो बेचारी हमेशा ये सोचती रहती है कि कहीं किसी को कोई चीज़ बुरी ना लग जाए, कहीं मेरी बेटी से कोई गलती ना हो जाए, कहीं हमारी किसी लेन देन में कोई कमी ना हो जाए। और जो लड़के की माँ है वो हमेशा चढ़ के रहती है कि जी हम तो लड़के की माँ हैं और जो मर्जी कर लें, लड़की की माँ जो है वो आपसे डिमांडें ही करती रहती है और डिमांड शुरू होती है रिश्ता तय होने के बाद से। आप सोचें, मेरी एक सहेली थी, मैं आपको एक कोट करना चाहूंगी अपना एक बड़ा ज़बरदस्त सा वाकया। एक दोस्त थी मेरी, तो उसकी शादी करीब करीब थी और लव मैरिज थी उनकी। अब लव मैरिज हुई, जहेज वहेज जो भी कर सकते थे लड़की वाले उन्होंने किया, लेकिन शादी से एन कोई 2-3 दिन पहले एक लंबी सी लिस्ट पकड़ा दी गई सास की तरफ से कि जी ये हमारे लेन देन होता है। चाहे उनको उन्होंने कभी ये किया हो या ना किया हो, लेकिन जब शादी होने वाली होती है तो उनको लगता है कि बस आज ही ये दिन है, आखिरी बार है जब हम अपने बेटे का सौदा बड़ा अच्छा कर सकते हैं और बस जितना ले सकते हैं ले लें। तो कोशिश ये करें प्लीज़ लड़के की माओ कि इतने सारा बोझ ना डालें। अगर आपकी भी अपनी बेटियां हैं, आपने भी उनकी शादी करनी है और आप रिश्ता कर रही हैं, सौदा थोड़ी कर रही हैं कि जी ये भी चाहिए, घर है घर चाहिए तो गाड़ी भी चाहिए, गाड़ी नहीं है तो मोटर बाइक दें, अगर वो ना लेके आए कोई लड़की तो सारी ज़िंदगी के ताने। और फिर समधन, जो दो समधनें होती हैं हमेशा आपस में या तो बहुत अच्छी होती हैं, बहुत अच्छे ताल्लुकात होते हैं, या फिर बहुत ही एक दूसरे की बड़ी दुश्मन होती हैं। लड़की की माँ के हमेशा ये होता है कि यार अच्छा आप अब पता नहीं क्या समधन को बुरा लग जाए या क्या होगा। और लड़के की माँ को ये होता है कि इस समधन का इतना आना जाना घर में क्यों है और ये क्यों इस तरह से इन्वॉल्व है हमारे घर में, बेटी को फ़ोन भी क्यों करती है। अरे भाई बेटी की माँ है तो फ़ोन नहीं करेगी, थोड़ी सी कंसर्न तो वो भी रहेगी। खैर ये बातें तो हम करते रहेंगे, मैं आपको बताऊंगी और भी मज़ेदार से किस्से। तो कोशिश लेकिन ये करें जितनी भी समधनें ये सुन रही हैं कि आपस में अच्छे ताल्लुकात रखें, आप ठीक होंगी तो सब ठीक होगा। जनाब सबसे पहले मैं चाहूँगी कि आपकी मुलाकात कराऊं मेरे बहुत ही प्यारे, बहुत ही ज़बरदस्त कमेडियन हैं, बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं। कल भी हमारे साथ सेट पे रौनक लगाई, मेरा बड़ा साथ दिया। आज भी हमने उनको रिक्वेस्ट किए, यहाँ पर तशरीफ लाए, लेकिन आज वो रिश्ते कराने वाले के रूप में आ रहे हैं। ये जो रिश्ते कराने वाले होते हैं ना, बेचारे बड़े फंस जाते हैं। रिश्ता तो करा देते हैं लेकिन सारी ज़िंदगी या तो दुआएं मिल रही होती हैं इनको या फिर बददुआएं और बहुत सी बातें सुनने को मिलती हैं। हर बात पे होता है कि एने रिश्ता कराया सी। तो जनाब प्लीज welcome Rauf लाला साहब, जो कि आज रिश्ते कराने वाले बने हुए हैं। ये क्या, ये नजर के लिए आपने ये फूके मारी?
नहीं, ये मैं बंदिश की अपने इर्द गिर्द कि लोग गालियां ज्यादा दे रहे हैं आजकल, दुआएं कम दे रहे हैं, तो मैं पढ़ के अपने चारों तरफ फूंक देता हूँ ताकि गालियां जो है हिसार के अंदर नहीं आए,
<laughs> अच्छा आप पे अच्छा मुझे बताएं, ये रिश्ते जब आप कराते हैं तो क्या क्राइटेरिया क्या होता है?
आदमी सेफ रहता है। जी
मतलब लड़की वालों की क्या डिमांडें होती हैं और लड़के वालों की क्या डिमांडें होती
अल्लाह माफ करे, लड़की वालों की और लड़के वालों की डिमांड पूरी कर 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 तो मेरी हालत हो गई है।
हैं? <laughs> हालत तो आपकी ठीक ठाक लग रही है।
मैं ईद के ईद नमाज पढ़ने जाता था, अब रोज जा रही हूँ, 6-6 टाइम की पढ़ रही हूँ।
छह छह टाइम।
हाँ, तो जो पिछली रह गई है वो भी पकड़ रही हूँ, आ जाओ भाई, तो क्या करें। ये काम ऐसा है ना कि इस काम में हाथ डाल दिया ना आपने तो फिर अल्लाह ताला आपकी इज्जत रख ले। ये तो देखो रिश्ते बनते हैं आसमानों पे, ठीक है ना, जोड़े आसमान पे बनते हैं, कुछ मेरी दुकानों पे बनते हैं। तो जैसे कपड़े सिलाने जाते जोड़े बनते, कहीं आस्तीन बड़ी हो जाती है, गला बड़ा हो जाता है, तो किसी लड़ाई झगड़े होते हैं।
कितने रिश्ते आपने कराए जो कामयाब रहे अभी तक?
अभी तक अल्लाह का शुक्र है एक भी नहीं।
हैं? हाय अल्लाह।
तो मेरी कोशिश थी, मैंने रिश्ता करा दिया, अब आपस में एडजस्टमेंट नहीं होती तो हम क्या करें।
आपको तंग कौन ज्यादा करते हैं, लड़के वाले या लड़की वाले?
मेरे को तो जिसे जिसे टाइम मिल जाए वो तंग कर रहे हो, तो ज्यादातर जो तंग करते हैं ना वो लड़के वाले करते हैं बहुत।
क्या कहते क्या हैं, क्या मसले क्या हैं?
अरे ऐसे डिमांडें करते रहते कि भाई ये जहेज में लेके आना, वो लेके आना। अब वो गरीब लोग हैं, अगर नहीं दे सकते बेचारे को, इनकी वो इतनी औकात नहीं है तो कहाँ से देंगे वो। इनकी डिमांडें बहुत होती है लड़के वालों की,
और लड़के वाले की डिमांडें ये नहीं होती कि शादी तक ही रहें, ये डिमांडें सारी जिंदगी चलती रहते हैं, ईदें, शबरात।
सारी जिंदगी। अपनी अम्मा के यहाँ से ले आई है भाई 50 रुपए लो, 50 की क्या अहमियत है, कह रहा नहीं बैलेंस डलवाना है। अबे तो 50 तो तू खड़ा होकर दिन में 10 दफा कमा सकता है। बच्चियों के ऊपर बड़े जुल्म होते हैं, आपको नहीं पता ना।
I can imagine, मैं खुद भी एक बच्ची हूँ।
अल्लाह माफ करे, मैं तो हाँ कौन बच्ची
इधर ही कहीं थी, इधर ही कहीं थी, इधर ही कहीं।
माशाअल्लाह अल्लाह का करम। हाँ वैसे आप बच्ची तो हैं, हमारे लिए तो बच्ची हैं।
अच्छा ये बताएं कि जो लड़की वाले हैं वो भी सब कहीं पे अड़ जाते हैं या कहीं पे तंग करते हैं? लड़की वाले की माँ, लड़की की माँ भी अक्सर कहीं बहुत कपत्ती होती है, अगर वो बहुत अमीर हो तो फिर तो उनके नखरे और देखने वाले होते हैं।
अरे भाई लड़की वाले तो बेचारे वैसे तो कंप्रोमाइज ज्यादा करते हैं कि चलो बच्ची की जिंदगी का सवाल है, लेकिन लड़के वाले खून पी जाते हैं, अल्लाह माफ करे।
ओए होए।
ओ हो हो, बहुत खून पी जाते बेचारे वो लोग।
अच्छा वैसे लड़के वाले हैं, दोनों साइड्स की मैं बात करूंगी, मैंने आजकल देखा कि लड़की वाले भी जो है ना वो भी ये होता है कि अचानक शादी से पहले भी अगर ज्यादा डिमांडें भी हो या फिर उनकी बात ना मानी जाए तो लड़की वाले भी इतने मगरूर होते हैं कि अपनी बेटी को घर ले आते हैं। ये पता नहीं कौन सी माएँ, ये पता नहीं कौन सी माएँ और या कौन से बाप हैं जो कहते हैं जी आ जाओ घर।
ये खामा खा के पंगे होते हैं।
नहीं भाई, घर नहीं बुलाना बेटी को, घर बसाना है बेटी का।
बिल्कुल बिल्कुल।
एक कॉलर है जी, लाइव कॉलर। हेलो अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम, क्या हाल है आपकी?
बिल्कुल ठीक ज़ारा, आप कैसी हो?
मैं भी ठीक, अल्लाह का शुक्र। आप कैसी हैं?
बिल्कुल ठीक हूँ, दुआएं आपकी। बिल्कुल कैसी लग रही हूँ आपको? अच्छी लग रही हूँ मैं?
मैंने कल भी आपको कॉल की थी, आप बहुत प्यारी लग रही हैं।
अच्छा ये प्यारी लग रही है, मैं क्या ज़कात लेने वाला लग रही हूँ?
बहुत शुक्रिया। अच्छा ज़ारा मुझे बताएं, आज समधनों की बात कर रही हैं तो आपके घर में I am sure होंगी, अम्मी भी होंगी, और समधन कोई रिश्ता है इस तरह का?
जी, ये रिश्ता बहुत नाजुक होता है, डर लगता है हर वक्त कि ऐसे ना हो जाए, ऐसे ना हो।
जब आप समधन बनेंगी तो आप किस तरह का रवैया रखेंगी?
अभी तो मैं बहुत छोटी हूँ अभी।
भाई कभी तो बननी है ना, कभी जाके बड़ी भी तो होगी।
अपनी बहू से प्यार करूंगी।
माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अभी तो खुद छोटी है और शादी हुई नहीं और बहू से प्यार करेंगे।
स्वीट, ये सिर्फ कहते ही हैं। नहीं, और ये सिर्फ कहते ही हैं सारे, ये कहते ही हैं कि बहू से प्यार करूंगी, जब बहू आती है तो डेविल निकल आता अंदर से एकदम से, सारे जुल्म तुम्हारे साथ
हाँ
नहीं अगर
करूंगी जो मेरे साथ हुए हैं।
जी।
नहीं नहीं कुछ नहीं ज़ारा, तुम घबराओ नहीं, तुम बहुत अच्छी सास होगी और अच्छी बहू बनोगी इंशाल्लाह। अपना ख्याल रखो, अपनी बात पे कायम रहना।
पहले तो अच्छी बीवी साबित हो फिर जाके अच्छी सास बनेंगी ना।
पहले अच्छी बीवी साबित हो। नहीं, बीवी से ज्यादा तो इम्पोर्टेंट इम्तिहान होता है कि पहले आप अच्छी बहू साबित हो।
हाँ अभी तो बच्ची हूँ, बहू साबित हो।
आपका रिश्ता आपके खाविंद से थोड़ी होता है, पूरे खानदान से होता है। और ये बड़ी समझने की बात है कि अगर आप ये सोच के जाते हैं कि बस मेरा हस्बैंड ही मेरे लिए काफी है, ये नहीं है। लेकिन बात आज हो रही है समधनों की, और समधनों के बारे में बहुत सी बातें हैं जो आपसे करनी है। लेकिन अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं, हमें कोई अपनी बात शेयर करना चाहते हैं, फेसबुक पर मैसेज करें, हमें कॉल करें, स्क्रीन पर नंबर भी चल रहे हैं और समधनों से बातें होंगी। मैं आपको मिलाने वाली हूँ दो सासों से, दो समधनों से। ब्रेक के बाद, छोटी सी ब्रेक, जल्दी से वापस आते हैं।
Good morning, Zindagi. Good morning, Zindagi.
जी welcome back. आप देख रहे हैं Good Morning Zindagi और वीक चल रहा है ड्रामा क्वीन। और ड्रामा क्वीन वैसे तो हर घर की हर औरत एक ड्रामा क्वीन है, मैं अपने घर की ड्रामा क्वीन हूँ, लेकिन हमने आज भी दावत दी है एक ऐसी शख्सियत को थोड़ी सी जो स्क्रीन की ड्रामा क्वीन है, लेकिन शायद अपने घर की ड्रामा क्वीन है या नहीं ये तो हम उनसे पूछेंगे। She is evergreen, she is so beautiful, परी चेहरा, जो कि परी चेहरा ऐसा हुआ हुआ कि फिक्स है माशाल्लाह शुरू से लेकर अभी तक, और इतनी इतनी अच्छी उनकी पर्सनालिटी है, उनका अंदाज़ बयां, उनका अंदाज़ गुफ्तगू और उनका प्यार करना, हमें जितना उनसे प्यार मिलता है। एक्ट्रेस तो वो हैं ही, फिल्मों में काम किया और बहुत ही ज़बरदस्त काम किया, और उसके साथ साथ जब होस्टिंग की 5.5 साल वो एक शो करती रही, निशो दी चा जी, the beautiful and evergreen Nisho Begum.
हाँ।
साथ आपको पता लग गया होगा कि लड़के की माँ बनने वाली हैं आज। वैसे तो समदन आप रैम्बो की सास हैं।
सबसे पहले तो thank you so much for such a great introduction my dear, thank you so much.
<laughs> You deserve it.
तो बाकी लड़के की माँ हूँ मैं, लड़के की माँ।
अभी तो लड़के की, वैसे तो आपके बेटे भी हैं, लेकिन लड़के की माँ का जो हम आपको सिचुएशन देंगे उसमें देंगे, लेकिन लड़के की माँ भी हैं और बड़ी सख्त माँ थी ये लड़की की।
हाँ जी।
इन्होंने हमारे लड़के को बड़ा टफ टाइम दिया। कैसे, क्या सख्त थी आपने? मुझे अब ये उसका स्टोरी तो पता है कि आपने रैम्बो को कहा था कि भाई घर बनाओगे तब भी शादी करूंगी, वरना नहीं करूंगी।
नहीं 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 नहीं, ऐसा कोई ऐसा सच कोई लालच मेरे दिल के अंदर नहीं था।
नहीं नहीं, आए आए।
हर माँ जो अपने बच्चों में इन्वॉल्व होती है, अपने बच्चों को सिक्योर करना चाहती है, स्पेशली बेटी जो होती है, शादी जिंदगी में एक ही दफा एक सिलेक्शन होनी चाहिए, लेकिन हाथ साथ से इंसानी जिंदगी पुर है, किसी वक्त कुछ भी हो सकता है।
सही, सही,
लेकिन अपने तई पेरेंट्स जो होते हैं वो यही चाहते हैं कि हमारी बेटी जहाँ जा रही है वहाँ ता हयात वहीं पे रहे और फैमिली को आगे लेकर चले और खुश खुर्रम रहे, इज़दवाजी जिंदगी कामयाब हो।
वो जिम्मेदार, बेशक।
तो चूंकि रैम्बो एक आउट ऑफ फैमिली, नहीं नहीं नहीं, फिल्म एक्टर होना कोई जुर्म नहीं।
फिल्म एक्टर थे।
आजकल फिल्म एक्टर ही सबसे ज्यादा मासूम है, इसके लिए तालियां।
<laughs> मासूम तो है, लेकिन वो होता ना कि पैसे, because हमारी हवाई रोजी होती है, तो वो एक वो परमानेंट जॉब नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल परमानेंट, you are right. लेकिन मैं ये चाहती थी कि आउट ऑफ फैमिली कर रहे हैं, डिफरेंट टेम्परामेंट के लोग होते।
हम्म हम्म
दोनों बच्चियां मेरी आउट ऑफ फैमिली गई हैं।
हम्म
ये नहीं था कि उन लोगों में कोई नक्स था, सिर्फ ये था कि बीइंग ए मदर मेरा ये था कि अल्लाह ना करे टेम्परामेंट ना मिले, बाद में जब फर्स्ट 6 मंथ या first 2-3 month, first year जो होता है that is very risky, उसमें कोई भी हादसा हो सकता है।
हम्म हम्म First year. Hmm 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 हम्म।
तो डिफरेंट टेम्परामेंट के लोग शायद ना एडजस्ट कर सके या मैं उनके साथ एडजस्ट ना करूं। और मेरा खुदा जानता है कि जैसे मैंने अपने संधियों के साथ आउट ऑफ the way जाके और पूरा तमाम तर मैंने अपनी कोशिशों के साथ कंप्रोमाइज किया और बिल्कुल अपने आप को ख़त्म कर दिया, तो मेरा ख्याल है कि बेटी की माँ को ऐसा ही होना चाहिए।
ऐसा ही होना चाहिए। और कमाल तरबियत। ये देखिए जी, मैं इस बात की गवाह हूँ और मैं मिसालें देती हूँ, अल्लाह उनकी जोड़ी सलामत रखे। और रैम्बो साहिबा इतने मेरे प्यारे, और इन्होंने जो तरबियत साहिबा की दी हुई है, I have not seen any other actress in our film industry और इन एनी अदर इंडस्ट्री जिसने इतनी खूबसूरती से अपना घर संभाला हो और अपने मियाँ के लिए जो तरबियत निशु ने दी, अपने मियाँ के लिए सब कुछ कुर्बान कर दिया हो।
बहुत अच्छी जोड़ी है माशाल्लाह से,
अगर वो चाहें तो अभी भी बहुत सारा काम कर सकती हैं, लेकिन अपने मियाँ के लिए।
माशाल्लाह अभी भी इतनी गुड लुकिंग है और इतनी अच्छी है माशाल्लाह।
बिल्कुल, मैं आपको जी, मैं आपको कुर्बानी की एक मिसाल, एक छोटा सा वाकया सुनाऊंगी कि पुराने ये जैसे स्टोरीज होती है ना कि पुराने वक्त में एक बादशाह थे, उसके उनके बादशाह के दरबार में एक केस आया कि दो मदर्स एक बच्चे को ओन कर रही थी कि जी ये वो दावा कर रही थी कि ये मेरा बेटा है, वो कहती वो मेरा बेटा है, मैं सगी माँ हूँ, कहते नहीं मैं सगी माँ हूँ।
जी। हम्म हम्म
तो उन दिनों वजीर जो होते थे वो सिंबल होते थे इंटेलिजेंट होने का और जीनियस होने का।
हम्म। बीरबल टाइप।
हाँ, तो बादशाह ने कहा कि बताओ इसका क्या हल है, माँ तो ऑब्वियसली एक ही होगी, तो इसमें सगी माँ कौन है।
हम्म हम्म
दूसरे दिन उन्होंने कहा कि कल आइएगा, कल इसकी डिटेल बताएंगे और फैसला भी कर देंगे। तो वजीर ने कहा कि बादशाह सलामत आप ऐसा करें, इस बच्चे को लिटाएं और आधा आधा कर दें, आधा इस माँ को दे दे, आधा इस माँ को दे दे।
हम्म
एक कहती कि हाँ ठीक है मुझे मंजूर है, आधा मुझे दे दे। एक दूसरी माँ कहती है कि नहीं मेरा कुछ नहीं लगता, सारा इसे दे दो, सारा इसे दे। तो लड़की की माँ को ऐसा होना चाहिए कि ये सेक्रीफाइस जो है, सेक्रीफाइस करना, अपना पोजेशन छोड़ना, अपने अपने आप को उससे कता नजर कर लेना और अवे कर लेना, ये माँ की, बेटी की माँ को यही जेब देता है।
हम्म हम्म। हाँ,
और इसी तरह बेटियों के घर बसते हैं, वरना जी तो नहीं चाहता कि मेरी बेटी और मेरा कोई इख्तियार नहीं।
सही बात, बिल्कुल।
बेटी की माँ में सबसे बड़ी चीज आती है बेबसी, और वो उस बेबसी को you have to accept it.
आए वाह जी वाह।
लेकिन
लेकिन ये देखिए कितनी अच्छी बात है कि कितना खूबसूरत मैसेज दिया निशु बेगम ने। अब मैं आप चाहूंगी आपकी मुलाकात कराऊं जो होंगी लड़की की माँ, जो होंगी मजलूम। देखिए जैसे उन्होंने अभी बता दिया कि बेबस होती है लड़की की माँ। तो मैं welcome करना चाहूंगी, पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री का बहुत बड़ा नाम है, बड़ी ज़बरदस्त एक्ट्रेस हैं, बड़ी अच्छी एक्टिंग करती रही और हीरोइन भी आई फिल्मों में और बड़ी ज़बरदस्त फिल्में की और बहुत ही अच्छी इंसान है। प्लीज़ welcome Durdana Rahman ji.
कैसे हो? ठीक हो?
अस्सलाम।
हाँ जी, कैसी हैं दुर्दाना जी आप?
अल्लाह का शुक्र। आप कैसी Noor?
दुआएं आपकी बिल्कुल ठीक।
बहुत प्यारी लग रही हैं।
अच्छा जी, आज हमारा टॉपिक ये है कि समधन है, आप समधन।
जो भी आ रहा है आप ही को कह रहे हैं प्यारी लग रही है। मैं क्या लग रही हूँ वो पता तो चले।
अब <laughs>
ज़कात लेने वाला लग रही हूँ, फितरा लेने वाला लग रही हूँ।
नहीं, आप तो अच्छे लग रहे हैं।
माशाअल्लाह।
आपकी तो शामत आने वाली है, because ये दो खवातीन जो बैठी हैं ना, आपकी क्लास लेने पे आप लग रहा है।
हाँ, कोई मसला नहीं है।
अच्छा तो दाना जी, वैसे हम आप क्योंकि लड़की की माँ का कैरेक्टर करने वाली है, हम ये आपको जो दिखा रहे हैं या सिचुएशन जो आपको दिखाएंगे वो उसका मकसद ये है कि बस ड्रामेबाजियाँ ख़त्म कर दें, अपनी ज़िंदगी से तकलीफ़ें निकाल दें, अपनी ज़िंदगी से टेंशन चिक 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 निकालेंगे तो बड़ी रहमतें होंगी।
जी जी।
सो ये जो चीज़ें हम लोग कर रहे हैं ये आपको सिखाने के लिए कर रहे हैं। शायद कोई ऐसी समधन यहाँ पे बैठी हूँ जिनको शायद कोई थोड़ा सा सबक हासिल हो और वो बेहतर हो जाए। जनाब
Noor, मैं एक्सक्यूज मी, अभी समधन के रिश्ते की अभी बच्चियां पूछ रही थी कि ये समधन क्या होता है। जो लड़का और लड़की इनके पेरेंट्स होते हैं, इनके लवाहिकीन होते हैं, दोनों पार्टियां आपस में जो रिश्ता रखती हैं that is समधी समधन। वो समधियों का रिश्ता होता है, लड़की वाले और लड़की वाले वो आपस में, और ये रिलेशनशिप है समधी।
हाँ जी। अच्छा, तो आपकी माशाल्लाह एक माँ है, आपकी बेटी है माशाल्लाह से, तो जब आप समदन बनेंगी तो आपको लगता है कि लड़की की माँ मजलूम होगी या फिर आप सख्त वाली समदन होंगी?
नहीं, मेरा ख्याल है कि बेटियां तो बहुत वैसे भी आज के दौर में बेटियां बहुत अच्छी होती हैं, जबकि पहले दौर में ये होता था कि बेटों की बड़ा होता था, लेकिन बेटियां शादी से पहले भी माँ बाप की हमदर्द होती हैं और शादी के बाद भी।
वैल्यू। सही,
और शादी के बाद मेरा ख्याल है ज्यादा हमदर्दियां बेटियों के साथ ही होती हैं हर दौर में, शादी से पहले भी शादी के बाद भी।
बेटियों के साथ होती है क्योंकि साथ ख्याल भी बहुत रखती है बेटियां, है ना।
हाँ जी, बिल्कुल
जब तक आए माँ बाप को तकलीफ हो रही हो तो आप अपने घर में बैठे परेशान हो जाते हैं, लेकिन आप बेबस होते हैं, आप कुछ कर नहीं सकते।
बिल्कुल।
तो कोशिश करनी चाहिए ससुराल वालों को कि अपनी अपनी बहू को बेटी समझ के उसको उतना ही मिलने दें जितना आप चाहते हैं कि आपकी बेटी जब आप दूसरे घर जाए और आपसे मिले और आपकी खैर खैरियत ज़रूर पूछे। एक छोटी सी ब्रेक है जी, ब्रेक के बाद शुरू करेंगे हंगामा, तो आप कहीं मत जाइएगा। और ब्रेक के बाद हमारे ये मेहमान अपने किरदारों में ढल जाएंगे। So stay with us, take break.
Good morning Zindagi.
जी जनाब, welcome back. आप देख रहे हैं Good Morning Zindagi और ड्रामा क्वीन वीक चल रहा है जिसमें हम आपको दिखा रहे हैं बहुत सारे ड्रामे, बहुत सारे ड्रामा क्वींस के, और चाह रहे हैं कि आपके थोड़े से मसाइल जो हैं वो कम करने की कोशिश करें। हंसी मजाक में किसी की दिल आज़ारी नहीं करना चाहते, सिर्फ मैसेज देना चाहते हैं कि आप कोशिश ये करेंगे ये लड़ाई झगड़े हर रिश्ते से निकाल दें। जनाब, अब मैं सिचुएशन देने से पहले इंट्रोडक्शन कराना चाहूँगी।
लड़के वालों की तरफ से हमें ज्वाइन किया है सबा शाहिद ने, जो हमारे साथ कल भी थी, और ये किरदार करेंगी लड़के की बहन का और इनकी बेटी का। और साथ हैं जी मरियम चौधरी, मरियम चौधरी भी किरदार करेंगी लड़के की बेटी का। ये आपका साथ देंगी नशो बेगम। और मेरे राइट हैंड साइड पे जी लड़की की माँ की टीम, दुर्दाना आपा की टीम की जो है दानिया अनवर, बहुत ज़बरदस्त एक्ट्रेस भी हैं, कल भी आपने इनको हमारे साथ शो में देखा। ये हैं लड़की की बहन। और दयाब फायजा, ये भी लड़की की बहन है, ये साथ देंगी दुर्दाना जी का। चले जी, आप सिचुएशन में आपको ये दे रही हूँ कि रिश्ता सपोज आप पहले थोड़ा सा तय हो गया और उसके बाद आपने जहेज की डिमांड कर देनी है। आप पहले रिश्ता तय कराएं जरा। रऊफ लाला साहब ने रिश्ता तय करा दिया और ये बीच में ही बैठे हुए हैं, लेकिन साथ ही आए हुए हैं कि अब <clears throat> date fix हो जाए और फिर लिस्ट हो जाए।
चलें जी, बिस्मिल्लाह करते हैं, अल्लाह का नाम लेके शुरू करते हैं, ठीक है ना?
जी
आपकी तरफ से इजाजत है ना?
हाँ जी, क्यों नहीं।
आपकी बच्ची की हो रही है, आपकी नहीं हो रही?
तो मैं कब कह रही हूँ मेरी होती है।
अच्छा ठीक है भाई।
ऐसी बात नहीं है, आजकल तमाम मैच्योर लोगों की शादियां हैं, एक ट्रेंड चला हुआ है, जो 60 से अबव है और नियरिंग 60 50 है वो शादियां कर रहे हैं। बल्कि ये क्या वबा है?
ये वबा नहीं है, ये समझ लीजिएगा एक एंजॉयमेंट का नया सिलसिला निकल आया है।
ये सजा है।
मेरी समझ में नहीं, ये इस उम्र में बंदे को जाना चाहिए उम्रे पे, हज पे जाना चाहिए, शादियां करना जरूरी है।
नहीं, शादी भी तो
बिल्कुल सही।
आप ये बताएं,
सुन्नत है, किसी जिसकी जिस वक्त हो जाए। ये क्या बात कर रहे हैं आप?
वो ये जरूरी थोड़ी है कि मतलब है कि मर्दों को चार की इजाजत है तो क्या औरतें भी इसी साइड में निकलेंगी?
ज्यादा बातें नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं, आप ज्यादा बातें ना करें, आप रिश्ता करवाएं।
नहीं, मैं तो अभी शुरू भी नहीं हुआ हूँ।
आप
आपने पहले बता दिया लड़के की माँ, अभी भी सोच लो, हमारे यहाँ रुकैया खाला है, उसका लड़का बहुत अच्छा है, उससे कर लो, ये बहुत तेज लग रही है, मैं बता रहा हूँ।
हाँ बिल्कुल, चौथी शादी है उसकी, चौथी शादी, चौथा
कोई बात नहीं।
किसकी?
रिश्ता करा, कोई तुम्हारा रिश्ता कामयाब भी हुआ है, बने फिरते हो।
अल्लाह का शुक्र है, अभी बता रही हूँ, सारी बातें बता रही हूँ मैं, अभी सब खोल के रख दूंगा यहाँ पे। इनके मैंने रिश्ते करवाए हैं।
अम्मा अभी भी सोच लें।
अच्छा
जी बेटा क्या करें, बड़ी शरीफ बच्ची आई है दोनों,
अम्मा
हाँ क्यों नहीं, क्यों नहीं, शरीफ बच्चियों की शादियां होती हैं।
अल्लाह का करम है, कभी जिंदगी में शलवार कमीज नहीं पहने इन्होंने, माशाअल्लाह। इतनी हमारी मशरकी लड़की है।
चले, उनकी अम्मी तो पहनती है ना शलवार कमीज, उनकी माँ तो पहन रही शलवार कमीज, अगर बेटियों ने नहीं पहना तो।
अब वो तो मैंने
हमारे माँ बाप ने कभी बेटा बेटी में फर्क नहीं रखा ना, इसलिए।
हाँ
मुझे यही लगा बेटा, कभी कभी तो दिल चाह रही है तुम तो सिगरेट मंगवा लो, लड़का लड़की का फर्क नहीं रहा।
क्या बात, गुड।
चल
भाई बात सुनो हमारी, बच्चियां बहुत शरीफ है इनकी, समझे? आपका बेटा करता क्या है ये तो बताओ। एक टांग लकड़ी की है इनकी बेटे की।
अच्छा बात सुनेंगे कितने
क्या भाई
हाँ
ये हुआ कि आप तो रिश्ता कराने कराने आए हैं, आप तो कुछ खराब कराने लग रहे हैं।
आप क्या कराने,
नहीं, मैं तो सही बात कर रही था, उन्होंने छेड़ दिया।
आप रिश्ता तुड़वाने आए हैं, रिश्ता करवाने आए हैं।
आप तो पहले बड़ी तारीफें कर रहे थे, लड़का
देखा ना,
छक्कन भाई ऐसा मत करें,
बहुत अच्छा है।
ये कौन सा छक्कन मेरा शनाख्ती कार्ड फेल कर दिया
देखें बैठे। हाँ,
तो आप तो बड़ी तारीफ कर रहे थे कि जी बहुत अच्छा घराना है, बड़े अच्छा लड़का है,
खुदा की कसम बड़े अच्छे लोग हैं, खुदा की कसम मुझे दही बड़े पे इन्होंने मीठा पान खिलवाया। मैं इनके घर गया, इन्होंने माशाअल्लाह 15-20 दिन पुराने खाने रख दिए,
ये 25वीं दफा जो आए वही खाने लगे हैं, जो पिछले रिश्ता लेकर आए थे वही खाने लगे।
देखने में तो अच्छे लग रहे हैं।
वही खा रहे हैं।
अच्छा चले बात खत्म कराते हैं।
मेरे को असल में पता है क्या नूर, में
हाँ जी, रिश्ता तय हो गया सर,
जी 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 जी, रिश्ता
रिश्ता
रिलैक्स हो।
करवाओ, रिश्ता करवाओ।
मैं तय कर रही हूँ बड़े प्यार। ये तो मैं मजाक कर रही था, लड़के की एक टांग जो है ना लकड़ी की नहीं है, अल्लाह का शुक्र है दोनों ही है। नहीं नहीं वो बांधता हुआ था ना, क्रिकेट खेलते तो क्या कहते हैं उसे, तो वो मैं मजाक
अच्छा, हम तो डर ही गए।
लेकिन मैं रुकैया खाला को बुला लूंगी अगर रिश्ता तोड़वाने की कोशिश की, रिश्ते की बात करो।
कर रही हूँ। रुकैया आ ही नहीं सकती, परसों ही मर गई बेचारी को, मुबारकबाद देने गई थी बेचारी किसी के यहाँ, तो औरत जा रही थी उम्रे पे, उनको जाकर रुकैया खाला ने कहा भाई मुबारक हो, अल्लाह के घर जा रही हो। सामने वाली ने कहा अल्लाह करे तुम भी चली जाओ। वो बाहर निकली रुकैया खाला, ट्रक ही चढ़ गया
तो जिस भाई जिसके साथ बात,
उम्रे वाले से पहले चली गई।
इसके तो लोग क्लैपिंग कर रहे हैं।
जिसके साथ तुम डील करोगे ज्यादा देर तक जिंदा थोड़ा ही रहेगी।
खुदा की कसम एक आप हैं जो चल रही है। मैं ये बहुत अच्छी नफीस खातून है, अल्लाह जानता है, ठीक है।
हाँ बिल्कुल।
ये दो बच्चियां इनकी हैं, ठीक है ना।
अच्छा, माशाल्लाह खूबसूरत है।
ये बहुत अच्छे लोग हैं, इनके मियाँ जो है ना बैंक में अपना चपड़ासी हैं।
हाँ?
हाँ भाई अपनी लिमिट क्या
क्या कह रहे हैं?
What are you talking?
है,
चपड़ासी है तो रिश्ता मेरे बेटे के लिए क्या मतलब है तुम्हारा?
तो आप चपड़ासी
इकलौता बेटा है इनका।
इकलौता बेटा है।
से थोड़ी हो रही है इसका।
मेरी बात सुने, मेरा गबोल फैमिली से रिश्ता आ रहा था मेरे बेटे का, पढ़ी लिखी बच्ची, एक प्लाजा एक लैंड क्रूजर दे रहे थे, मैं तो तुम्हारी बातों में आ गई।
प्लाजा
ये प्लाजा क्या करेंगे लेके, प्लाजा क्या आजकल तो ये प्लाजा क्यों
प्लाजा, मुझे चक्कर आ रहे हैं। मेरी भी एक बेटी है, अब जब तक वो बड़ी होगी तो अगर प्लाजा तक बातें पहुंच गई तो मुझे तो मेरे ख्याल में पूरा शहर का शहर जहेज में
नहीं तो
देना
देना
लेकिन
पड़ेगा।
पड़ेगा।
आप मेरी बात सुने, आप मुझे ये बताएं, आपकी जो डिमांड है आप वो पेश करें, हमारे सामने आप बैठी हुई है। भले इनका मियाँ जो है वो चपरासी है बैंक में, लेकिन लड़का तो बहुत अच्छी जगह लगा हुआ है ना,
अच्छा जी, लड़का, लेकिन लड़का हमें लड़का पसंद आ गया है, लड़की भी इनको पसंद आ गई है।
जी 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 जी,
अब बात आ जाती है कि रिश्ता तो हो गया, कर लेते हैं। अब इनकी कुछ डिमांडें हैं, वो आप सुन लें।
कर लेते हैं,
अगर थोड़ी
हाँ, कोई जायज कोई डिमांड होगी तो इंशाल्लाह ताला जरूर पूरी
थोड़ी सी बता दें इनको,
नाजायज भी पूरी
होगी।
नहीं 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 नहीं, ऐसी
करनी पड़ेगी ना, आप तो लड़की वाले
नहीं, ये जरूरी नहीं होता।
बात नहीं। देखे ना, जहाँ रिश्तेदारी होती है, ये जो इस किस्म की चीजें हैं ना, मटेरियलिस्टिक चीजें, इसको नहीं आप फोकस करें।
हैं।
आप
ऊपर से हाथ में लेके बैठी हुई है।
भाई देखे, मेरी बात सुने, बेटियों को तो इंसान सारी जिंदगी देता रहता है, ठीक है ना।
नहीं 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 नहीं, देता रहता है ना, लेकिन एक चॉइस भी होती है।
जिन्होंने बसाना होता है, आप तो पहले डिमांडें बता रही हैं तो बाद में रिश्ते
अभी तो डिमांड
नहीं नहीं नहीं,
की बात करें, रिश्ता तो होने दें।
सुनी नहीं आपने।
हाँ
मैं कहती हूँ आप पैसा जाया ना करें,
हाँ,
हाँ, कैश दे दूं।
जो सेलेक्टिव चीजें, नहीं सेलेक्टिव चीजें, मेरी बात सुने, सेलेक्टिव चीजें चाहिए, क्योंकि मेरा बच्चा ब्रांड कॉन्शियस है, ठीक
हाँ हाँ जी, हाँ, अच्छा।
मतलब क्या, मतलब क्या,
है ना, ब्रांड कॉन्शियस है, कभी वो आम ऐरी गैरी चीज नहीं लेता। तो मैं सिर्फ ये कहूंगी कि मैं भी बच्चियों वाली हूँ, क्या मतलब आज मैं ये डिमांड
हम्म
हाँ
करूंगी, कल को मुझे भी ऐसा मकाफाती अमल है ना, उसी दौर से गुजरना पड़ता है।
हम्म
तो मैं ज्यादा आपका वक्त जाया नहीं करती, एक प्यारी सी लिस्ट बना दी है।
हम्म
माशाल्लाह,
आपको पता है गाड़ी, एसी, ये सारी चीजें, और आजकल सोना तो आउट ऑफ फैशन है,
हाँ बिल्कुल बिल्कुल,
डन।
डायमंड्स ही चलते हैं, you डायमंड्स करते हैं और बच्चा वैसे छुट्टियां
बहुत ही सोने का फेशियल
हाँ, मैंने डायमंड्स ही पहने हुए हैं, मुझे तो खुद बड़ा शौक है डायमंड्स पहनने।
गुजारने जो मुझे बेल्जियम कट चाहिए, बेल्जियम कट चाहिए, ये इस तरह के नहीं है, ये डायमंड
बेल्जियम कट क्या होता?
अच्छा, अब आप आपकी और डिमांड डायमंड से भी आगे।
नहीं, नहीं डिमांड नहीं है, बहुत सिलेक्टिव थोड़ी चीजें, एक छोटी सी गाड़ी।
क्या चाहिए? मतलब टॉफियां चाहिए, क्या चाहिए?
टॉफियां बच्चे भाई अब
बच्चे भाई आपको होगा 65 का हो रहा हूँ मैं, बच्चे भाई अब मैं 65 का हो रहा हूँ, मुझे बच्चे भाई कह रही है कि आप अपनी की उम्र कितनी हो गई?
अच्छा कर, अरे उम्र पे ना जाओ, बेवकूफ लोग उम्र को डिस्कस करते हैं, जिनके पास और कोई क्वालिटी नहीं होती वो उम्र पे फोकस करते हैं।
भाई देखो अपनी तुम्हारी जो डिमांड है ना वो बताओ पूरी कर। तुम्हें ये डायमंड वायमंड कहने की जरूरत है? ये 35 रुपए की जोड़ी ली थी, याद ही है
ऐसे 35 रुपए की।
आपको? मैं
अच्छा, आप डायमंड बताएंगे तो ज्यादा डिमांड बढ़ जाए।
नहीं नहीं ऐसी बात नहीं, वो जिम्मेदार लोग हैं, उनकी जमीनें हैं, उनके
हाँ
ये चीजें कल को आपकी बेटी के ही काम आएंगी ना, कल ये चीजें आपकी बेटी के ही काम
लैंड लेडी है वो। जी हाँ जी बिल्कुल, आपकी बेटी,
हाँ जी बिल्कुल, मेरी बेटी के काम आएगी और मैंने
आएंगी।
हमें तो कुछ नहीं है बिल्कुल, हमारी
बेटी को ही देनी है।
मगर अम्मा मुझे डायमंड्स नहीं चाहिए,
तो हाँ
मैं बेटा तुझे दे भी कौन रही है
मेरे लिए तो जा रहे हैं।
अब देखेंगे ना, बेटी जो कहेगी उसके हिसाब से भी चलना ना।
बहन देखें
आजकल औलाद की ज्यादा सुनी जाती है, ठीक है ना, पहले जो बच्चों की डिमांड होती है उनकी पूरी की
बिल्कुल, you are right, बिल्कुल
हाय,
जाती है।
that's true.
तो हम इकलौते भाई की दो बहनें हैं, हमें कुछ नहीं डालेंगे, अम्मा को कुछ नहीं डालेंगे।
तो एग्जैक्टली बस बच्चियों को एक एक सेट डाल दो डायमंड का, मुझे जो तुमने देना थे, मैं भी तो कोई डिमांड नहीं है, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास एमरल्ड, रूबीज, एवरीथिंग, हर हर चीज है।
भाई? ये बकरा काटेंगे आप कलेजी ले जाना हमारे।
खाल भी दे दें इन्हें,
गरीब ने गरीब बात करी,
और देखें अभी मैं चाह रही हूँ, आप समझ नहीं रही हो, पहले इनकी लिस्ट तो देख लो।
लिस्ट है ये लिस्ट ये लीजिए, आप लिस्ट दे दीजिए इनको, बस आप ब्रांड का ख्याल रखिएगा।
चलें लिस्ट जरा देखें ना जी, ब्रांड का ख्याल करेंगे।
We are brand conscious people, you know.
अम्मा इतनी बड़ी लिस्ट है ना।
ये देखें जी, इतनी लंबी लिस्ट है, ये खत्म ही नहीं हो रही।
ये पढ़ना मुश्किल था ना, तो हमने लिख
ये लिस्ट है या कोई लेस
ये
दिया।
है?
मैंने नूर इनको फैसिलिटी प्रोवाइड की है।
अच्छा जी, लिस्ट में पढ़ना शुरू करते हैं। वैसे जो ओरिजिनली भी लिस्ट होती है आप
माशाअल्लाह
जी जी
अग्री करेंगे। एसी चाहिए जी, सबसे पहले तो इनको एक प्लॉट चाहिए फेज 5 में डिफेंस में <laughs> एक कनाल का।
ये तो लिस्ट अगर यूं बिछा के तो खाना खा सकता ना।
उसके बाद इनको चाहिए जी जनरेटर जिसपे एसी चलेंगे, लाइट भी चलेगी।
हाँ, उसके बगैर तो you know जिंदगी दोज़ख।
और इनको एसी, बेड, पूरा घर का फर्नीचर, उसके साथ साथ गाड़ी, उसके साथ डायमंड के सेट, 3 सेट तो इन्होंने कहा है कि इनके अपने होने चाहिए।
ठीक है, गाड़ी कौन सी चाहिए? दो पहिए वाली भी आ रही है माशाअल्लाह।
नहीं, लैंड क्रूजर
गाड़ी में वैसे उन्होंने फरारी लिखा है, वो आप छोटी वाली भी दे सकती है।
ठीक है। नहीं नहीं, फरारी, एक्सक्यूज मी मोहतरमा मिस, फरारी तो जब बच्चे की पैदाइश होगी तब ले लेंगे।
हाँ जी, ओह मतलब चलती रहेगी। उसके साथ जी हनीमून पैकेज उन्होंने कहा है स्विट्जरलैंड से कम नहीं जाना है इन्होंने, माजरत के साथ स्विट्जरलैंड से
आपको मैं पहले
जी जी, और पूरी फैमिली ही जाती है।
कम नहीं जाना। हाँ, इनकी हसन शहरियार के आपने इनके सारों के कपड़े हसन शेरू से बनवाने हैं, ब्रांडेड।
हसन शेरू तो कहीं और से बनवा रही है आपने।
मैं कह
शेरों से आप कपड़े बनवाएंगे और लड़के को आपने 15 लाख रुपया कैश सलामी का देनी है।
अच्छा, दूध पिलाई
15 लाख रुपए देंगे।
दूध पिलाई तो वो आपको देंगे, 15 लाख कैश वो देंगे, और इसके साथ साथ जो भी आप अपनी बेटी को देना चाहें बस।
हाँ, हमें हमारी कोई खास डिमांड नहीं है।
इनके बस लड़के वालों में होता ही है कि जी नाना, दादा, मामा, चाची सबको जो है ना आपके वहां देना पड़ता है।
देना पड़।
और वो देना क्या होता है, डायमंड की रिंग्स आपने देनी है औरतों को और साथ ब्रांडेड कपड़े।
एक चीज और छोटी सी बात है, हम मुलाजमीन को ना मोटरसाइकिल देते हैं।
लो भैया,
मुझे लगता है इनका
मैं तो कह रही हूँ
ठीक है, हम लोग भी अपना बच्चों से घर में सब मशवरा कर लेते हैं।
मशवरा करने अपने मियाँ से खास करके कि भाई तुम बैंक में चपरासी हो, जिस दिन बैंक में कोई नहीं हो लूट सकता है।
ठीक है, मेरे मियाँ का बैंक है, क्या हो गया तुम्हें?
मेरी बात, हमने मलिक साहब की वो रिश्ता, मलिक फैमिली का रिश्ता हमने ठुकराया, बट फैमिली का रिश्ता हमने रिफ्यूज किया।
आपके मियाँ का नाम
हमने कहा हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें तो यही चीज थोड़ी बहुत बस दे दे।
ये बता थोड़ी बहुत
हमारी भी बहन के लिए टॉम क्रूज का रिश्ता आ रहा था, हमने छोड़ दिया।
किसका आ रहा था?
टॉम क्रूज
ओ तो जाक, हाँ,
टॉम क्रूज। ये नई टॉफी एक निकली है, टॉम क्रूज
आप लोगों को कुछ चाहिए, आपकी कोई लिस्ट में एडिशन कोई रह गई हो शायद कुछ
रह गई बेटा, कोई बता दो, तुम बता दो, नकली नाखून रह गए तो वो भी मंगवा लो।
अच्छा,
हाँ, लिपस्टिक मंगवा लो।
नहीं नहीं, वो मेकअप की लिस्ट तो अलग से है, लेकिन जनाब मुझे लगता है बिल गेट्स का रिश्ता जा रहा है, बिल गेट्स से शादी हो रही है। जितनी बड़ी लिस्ट इन्होंने दे दी है, अभी इनकी लिस्ट चलती रहेगी। हमें गालिबन एक
बिल गेट्स का मैसेज आता है, उसने कहा है कि अगर वहां पे ना हो रिश्ता तो आप इधर आ जाएं, वो इंटरेस्टेड हैं।
बिल्किस नहीं, बिल हाँ
उनकी भी एक मेरा ख्याल है सिस्टर या कोई कजन वगैरह शादी करना चाहते
ओए होए होए, ये तो इमरान खान से भी बड़ा रिश्ता हो गया भाई।
माशाल्लाह।
बिल गेट्स का।
खान साहब ने क्या रिश्ते की डिमांड की होगी जितने मैं एक कॉलर है जी।
लो भैया,
हेलो, अस्सलाम वालेकुम।
या अल्लाह मुझे बताओ।
Hello hello hello,
hello hello, वालेकुम
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
अस्सलाम।
जी आप कैसी हैं आप?
आप <laughs> मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, आप कैसी हैं?
अल्लाह का शुक्र है, दवाइयाँ चल रही हैं
आपने देखा जी जहेज की डिमांड चेक की है आपने?
जी मैं देख रही हूँ, मेरे ख्याल में तो ना होता ये है कि जो लड़के की माँ होती है ना,
हाँ जी।
जी।
वो ये डिमांड करती है कि मेरी बहू पढ़ी लिखी भी हो, खूबसूरत भी हो और बहुत ज्यादा अमीर भी हो।
हाँ
अच्छा
और कुछ ऐसा मिलते जुलते ही ना, सॉरी, डिमांड वो भी करती है लड़की की माँ भी। ठीक है,
अच्छा, आपको क्या लगता है ये करनी चाहिए डिमांड वैसे लड़की वालों से?
करनी तो नहीं चाहिए, लेकिन अब आज हो ही ऐसा है कि डिमांड पहले करते हैं, पहले पूछ लेते हैं कि ये प्रॉपर्टीज के हवाले से सारा कुछ।
लगता है आप जहेज की फेवर में कहीं लड़के वालों की तरफ तो नहीं है?
नहीं।
ऐसी बात नहीं है।
Thank you, thank you so much.
और
बड़ी डिप्लोमेटिक कॉलर थी हमारी वैसे, लेकिन एक छोटी सी हमने ब्रेक लेनी है, लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले ये ज़रूर कहूँगी कि जो भी डिमांडें हैं आप ज़रूर डिमांड करें, लेकिन जो माँ बाप हैं जिन्होंने बच्ची को पाला पोसा बड़ा किया, तालीम दी, अच्छी तरबियत दी, उन मेरा ख्याल में वो अपना सारा सरमाया अपनी बेटी आपको दे रहे हैं, उसके बाद किसी चीज़ की डिमांड करनी नहीं चाहिए।
बात को ऐसी में टाल गई।
और ये मुसलमानों का तरीका नहीं है, ये हिंदुओं की रस्में हैं। Take a break, will be right back.
ये
Good morning, Zindagi, Zindagi.
सब तो सोहणिया हाय वे मन मोहणिया, वे सब तो सोहणिया हाय वे मन मोहणिया, मैं तेरी हो गई प्यार विच खो गई। वे सब तो
सोहणिए हाय वे मन मोहणिए, वे सब तो सोहणिए हाय वे मन मोहणिए, मैं तेरा हो गया प्यार विच खो गया। वे सब तो
सोहणिया हाय वे मन मोहणिया। नैन मेरे तैथों दिल पे मंगदे, तू एडा क्यों शर्मीला वे, तू एडा क्यों रंगीला वे। खोल दे बोलियां बिना रख ढक के, ए हासे प्यारे प्यारे वे, ए हासे प्यारे प्यारे वे। हुसन दा बादशाह तू, इश्क दा शहनशाह तू, हुसन दा बादशाह तू, इश्क दा शहनशाह तू।
मैं तेरा हो गया प्यार विच खो गया। वे सब तो सोहणिए हाय वे मन मोहणिए,
वे सब तो सोहणिया
हाय वे मन मोहणिया।
तेरे मुखड़े तो चन भी शर्मावे, वे डिग डिग पैंदे तारे वे, वे डिग डिग पैंदे तारे वे। खोल दे बुलियां बिना रख ढक के, ए हासे प्यारे प्यारे वे, ए हासे प्यारे प्यारे वे। वे होर अजमाना तू होर दूर जाना तू, वे होर अजमाना तू, होर दूर जाना तू।
मैं तेरा हो गया प्यार विच खो गया, वे सब तो सोहणिए हाय वे मन मोहणिए, वे सब तो सोहणिए हाय वे मन मोहणिए।
हाय वे सब तो सोहणिया, हाय वे मन मोहणिया, वे सब तो सोहणिया, हाय वे मन मोहणिया।
जी जनाब, ये जो आपने गाना सुना है, सबसे पहले तो
हम यही चाहते हैं कि लड़की लड़का ऐसे दूल्हा और दुल्हन आपस में गाएं। ये जहेज, ये चीजें, ये तो सब फजूल बातें हैं।
बिल्कुल।
हमने तो रूटीन की चीजें मांगी हैं, तभी तो कहते हैं वो ये देंगी तो ये गाएंगे ना।
अच्छा जी, इससे
अरे भाई,
तो क्या फ्रिज में बैठ के गाएंगे वो?
पहले कि फिर से झगड़ा शुरू हो जाए, मैं आपको बता दूं जी, ये जो आपने देखकर गाना सुना, एक तो निशो जी पिक्चराइज हुआ है, बहुत मशहूर गाना, और जो जिन्होंने गाया है वो दुर्दाना रहमान जी की बेटी है माहम, और निशो जी के बेटे हैं हमजा।
क्या बात।
बहुत मुझे बहुत अच्छा लगता है जब मैं देखती हूँ कि जो फिल्म इंडस्ट्री से लोग हैं या टेलीविज़न इंडस्ट्री से या फिर एंटरटेनमेंट से जो लोग हैं, जब वो अपनी नेक्स्ट जनरेशन को भी इसी फील्ड में लेकर आते हैं, इसका मतलब है कि वो ब्लड लाइन जो है वो आगे चलेगी और वो टैलेंट जो है वो ज़्यादा उभर के आता है। सो मुझे इनको देख के बहुत खुशी हो रही है and I wish you all the best and all success in life.
और आना भी चाहिए नूर, पता है क्या है कि आप पड़ोसी ममालिक में देखो वो अपनी औलादों को ही लेके आ रहे होते हैं।
और आप देखिए, नूर ने एक फिल्म में मेरा बचपन की है।
खानदान चल रहे हैं। जी बिल्कुल
<laughs>
हाँ क्या
बिल्कुल, और शान की हीरोइन थी ये उसमें।
प्यार करन तो नहीं डरा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
मजेदार बात है कि ये शान की हीरोइन थी उसके अंदर, और मैं छोटी सी थी और मैं होती थी ओह my God.
एक बात बताऊं
आज आप शान की हीरोइन है।
नूर, एक बात बताऊं आपको, आप मेरी भी हीरोइन रह चुकी हैं मैडम शमीम आरा की फिल्म में, याद है?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हमारा गाना भी था, अगर टाइम है तो गाना फिर कर लें।
हाँ ये शादी भी कर लेंगे ना,
हाँ भाई माशाल्लाह।
नहीं, आप
रिश्ता।
भाई देखो हमारी बच्ची जो है ना,
अल्लाह, आप गाना ना करें, अल्लाह अल्लाह करें, जिस काम लगनी है ये अच्छा काम है।
अच्छा हमें अल्लाह अल्लाह पे लगाया हुआ, खुद ला ला पे लगी हुई है, ला ला ला।
अच्छा जी, अब हम ये कर रहे हैं कि आपकी शादी हो गई है लड़का लड़की की, और अब आप लोगों ने एक दूसरे को ताने ये देने हैं कि जी शादी पे लड़के वाले कहेंगे कि आपने क्या कपड़े पहने थे, और आप कहेंगे जी आपके जोड़े अच्छे नहीं थे। तो कपड़ों पे जो है ना, क्योंकि ये अक्सर होता है कि इन्होंने क्या पहने थे, और लड़की वाले कहेंगे जी बरी के जोड़े बहुत बुरे थे, और आप ये भी कह सकते हैं जहेज में इन्होंने कपड़े क्या दिए। जी जनाब, तो शुरू हो जाए।
भाई साहब, आपने तो ये कहा था कि जी ये लोग बड़े अच्छे, यानी
जी
ब्रांड करते हैं, ब्रांडेड करते हैं।
कोई लालच लूलच, नहीं, कोई लालच नहीं करेंगे आपको, बल्कि आपको कुछ सपोर्ट करेंगे। तो अभी आपने ये बातें की हैं कि ये लिस्ट जो बता रही है इतनी लंबी।
आप रिप्रेजेंट वैसे करने के लिए
तुम
नहीं, ये जहेज ही है।
अब आप अपनी लड़ने के लिए अपनी अपनी एक बेटी को आगे करेंगी।
एक्सक्यूज जी जी जी, हाँ हाँ हाँ, यस यस यस, आप करें बात।
सॉरी, माज़रत के साथ आपकी बात काट रही हूँ। आप लड़ने के लिए अपनी बेटी को जो दानिया है वो उनको आगे करेंगी इस सिचुएशन में, और आप करेंगी सबा को आगे भी।
आए जी, देखते हैं
जी
बेसिकली शादी हो गई है और तुमने कपड़े क्या पहने थे, ये वो वाली सिचुएशन है ना।
लड़कियां कैसे लगती हैं। हाँ, मतलब एक दूसरे के कपड़ों पे कि तुम लड़के वालों के भी अच्छे थे, लड़की वालों के भी, कपड़ों के ताने और मजाक उड़ाने, जैसे कि होता है नॉर्मल।
और दूल्हे को हार तो सही डालती पैसों वाला, 10-10 के नोट डाले
माएँ पीछे से साथ
नहीं, मेरी बात सुने, 10-10
हुए दूल्हे को।
हाँ
के नोट क्या डाले तुम लोगों ने? तो कहा था कि हम ब्रांडेड कपड़े पहनते हैं, शेरू के कपड़े दो, HSY के कपड़े दो, खुद कहाँ से कपड़े लेके आई थी?
मैंने सिगरेट उसमें से मंगवाई अपनी card.
कलर कॉम्बिनेशन भी ठीक नहीं था। अम्मा आपने चेक किया था कितने पेंडू कपड़े थे?
ना तुम सही
शेरू,
बहुत
What are you talking?
Sheru के स्पेलिंग भी नहीं आते इनको।
बिल्कुल तुम ही नहीं पेंडू टच।
पेंडू कपड़े थे।
This is right
oh
तो तुम लोगों ने
talking
my God,
क्या पहना
about you.
इनको शेरू के स्पेलिंग भी नहीं आते होंगे, मुझसे आप शर्ट लगा लें।
हुआ था? तुम ठीक नहीं पहने थे।
पेंडू के कपड़े क्या होते
मैं कहती हूँ इनको निबड़ो।
के कपड़े नहीं देखे,
बेटा, जरा मुझे भी
बहुत बहुत
हाँ
इनको नहीं पता कि HSY के
पेंडू के क्या होते हैं?
बेटे
अभी भी कौन
कपड़े क्या होते हैं।
कह रहे थे ना HSY शेरू शेरू,
बेटे जरा चुपके रखो, काम को
हम लोगों ने,
हाँ
खुद आपने इनके कपड़े देखे थे कितने बुरे पेंडू किस्म के कपड़े पहने हुए थे,
चुपके रखो, चुपके रखो।
हाँ
एक रंग दूसरे से नहीं मिल रहा था, फेडेड
आपको पता नहीं है कि HSY के कपड़े क्या होते हैं।
हेलो, डिजाइनर के
हमने पहने वही थे,
आपने तो शेरू के स्पेलिंग आते हैं,
कपड़े ऐसे ही,
हमने पहने वही थे।
शेरू के स्पेलिंग सुनाओ, शेरू के स्पेलिंग सुना दे।
कपड़े भी ऐसे होते हैं, एक रंग दूसरे रंग से मिलता ही नहीं है।
बिल्कुल 25 मुरब्बे और इतनी लैंड है हमारी, हमने पेंडू टच नहीं, हमने एक
वो तो एक रंग अलग और एक रंग अलग होता है।
नहीं 25 मुरब्बे होने से क्लास नहीं आती,
अपने कल्चर को नहीं
वो
क्लास नहीं
छोड़ा,
मेरा गाजर के
आती।
कल्चर को नहीं छोड़ा।
मुरब्बे, सेब के मुरब्बे, आंवले के मुरब्बे होंगे।
हाँ, 25 मुरब्बे कह रही है और खुदा की कसम नाश्ता किया मैंने।
वो वाले मुरब्बे
वो नाश्ते के लिए उन्होंने मुरब्बे रखे होंगे सुबह उठ के खाने के लिए।
ओए नहीं, वहां भी नहीं थे, कह रही थी मुरब्बे थे, अचार वहां पर,
25 किस्म के।
हाँ
वो भी 4।
अच्छा चलिए सारी बातें छोड़ें,
तो जैसा मुंह वैसी चपेट।
ये गलत बात कर रही हैं आप आपा।
सारी बातें छोड़ें। आप बताएं आपने कौन से कपड़े पहने थे?
हाँ।
ये सस्ती दर्जनों से जो तुम लोग कपड़े बनाते हो ना।
आप कौन से कपड़े?